नवश्कार, इस समय हम हैं चिताओडगड में और चिताओडगड के विजय स्तंब के सामने विजय स्तंब एक ऐसी सनचना है जो अपने आपने राणा कुम्भा के एतिहासिक दस्तावेज को दर्शा रही है हम जानते हैं इस चिताओडगड को जो अधे भेद्य जो भेदाना चाह सके इस तरीके का एक ऐसी सनचना बहुत ही उचाई पर आप जब नीचे साएंगे तो पता चलेगा कि एक बहुत ही उचाई पर बहुत सुरक्षिक दुर्ग के तौर पर इसे बनाये गया था इसे करीब सात्वी शताबदी के दौरान इसका दिर्माड किया गया बपारावल जैसे शासको ने आत्वी शताबदी में इसको और बहतर किया और इतना सुरक्षित रहा कि ये अगले 500 सालों तक कई सारे सामराज और राजाओं के यहाँ पर एक सुरक्षित आबास के जाना कुम्भा क्या है एक ऐसा इसमारक है जो उन्होंने अलावद्दीन खिलजी और गुजरात के कुटब द्दीन एबक दोनों को एक साथ हराया था कुटब द्दीन एबक ये वो नहीं जो दिल्ली के शासक रहे उनकी नहीं ये गुजरात के राजा थे इसके लवाँ जो खिलजी थे उनको उन्होंने हराया और उसी की विजय के उपलक्ष में इसका दिर्मार किया गया था ये डमरू के आकार का नौ मंजिला इसमारक जिसमें 157 सीधियां इस पर अलग-अलग तरीके से हिंदू देवी देवताओं को उकारा गया इस तरीके से बनाया गया है कि इसमें ब्रह्मा है विश्णू है शंकर पारवती है अलग-अलग देवी देवताओं के चित्रों को यहाँ पर उकेरने की कोशिश की गई है इतना ही नहीं ऐसा माना जाता है कि मुर्तिकाल का सबसे स्वरडिम यूग रहा है आप यहाँ पर जन जीवन से जुरू ही तमाम मुर्तियों को ही देखने का अवसर पाते हैं यह नौ मंजिला है इसमें देखने वारी बात यह है कि जब राणा कुम्भा उन्हें समझ में आया कि मैंने इतनी बड़ी समझना तो बना दी है लेकिन इसमें इसके सुरक्षा का ध्यान देना बहुत जरूरी है क्योंकि मुगल लगातार इस दुर्ग पर अटैक कर रहे था और मेवाड कभी भी हार मानने को तयार नहीं था तो मेवाड क्योंकि हार नहीं वानता मारवाड हार मान जाता था जैपुर और उसके आसपास की जो रियासते रही हैं वो हमेशा से मुगलों के साथ संबंद बना करके रहते थे लेकिन मेवाड के राजाओं ने कभी भी मुगलों से न संद की न उनकी गुलामी स्विकार किया तो राणा कुम्भा को ये बात पता था ये लगातार मुगलों का यहां पर अक्रमड होगा और वो इसे दिमोलिश करने का प्यास करेंगे तो उन्होंने चतुराई पुरवट इसके चौथी और पांचवी मंजिल पर कुरान की आयतों की नकासी करवा दिए ये बहुत इंट्रस्टिंग फैक्ट है इसकी वज़ा से बाद में यहां पर आक्रमड तो हुए अकबर का हुआ बाकि कई लोगों के आक्रमड हुए लेकिन उन्होंने इसके मून सन्रचना को शतिगरस्त नहीं किया है हाला कि उन्होंने हिंडू देवी देवताओं के जो क्रेविंग है जो सन्रचनाय बनी हुए है उनको ने बुरी तरीके से खंडुत किया तोड़ा है लेकिन पूरी जो structure है उसको उन्होंने छेडाने क्योंकि इसके चौथी और पांचवी मंजल पर अल्लाह या कुरान से संबंदित आयते हैं तो यह बनने में इसका जो समय काल रहा है वो 1440 से लेकर 1450 के बीच में इसका निर्मार हुआ था शांदार सा architecture है यहां तक ही जो राजस्थान पुलिस है वो भी इसे अपने गर्व के तोर पर अपने बैजिंग में इसका इस्तिमाल करती है राजस्थान में कभी भी कोई किसी को अपना उपहार देना चाहता है तो इसी विजए स्तम्भ को एक उपहार के तोर पर इसकी प्रतिली को रैप्लिका को उपहार के तोर पर अपने प्रिये लोगों को गिफ्ट के तोर पर देता है तो यह एक विजए स्तम्भ जिसके सामन में हमें समय